सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विटामिन के बारे में, जिसका नाम है विटामिन डी। तो दोस्तों, जानेंगे आखिर विटामिन डी का हमारे शरीर में इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस क्यों है। और आजकल आपने देखा होगा कई सारे लोगों को, या आप समझ लीजिए मैक्सिमम लोगों को, जब भी ब्लड टेस्ट कराते हैं तो विटामिन डी की डिफिशियंसी होती है। तो जानेंगे इसका मेन कॉज क्या है, क्यों आपको विटामिन डी की डिफिशियंसी हो जाती है और आप कैसे विटामिन डी की कमी के लक्षणों को पहचान सकते हैं और आप साथ ही साथ इसके लिए क्या उपाय करें, क्या ऐसी डाइट लें, क्या ऐसी मेडिसिन लें जिससे आपकी ये समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाए। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूंगी, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को टैप कर लें, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस हम आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों, यदि आपके पास कोई डाउट हो तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट हो। और अगर आप प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाह रहे हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप के number nine three zero five zero two four two nine one पर मैसेज करके डिजायरेबल टाइम के appointments and treatment plan buy कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं विटामिन डी के बारे में। विटामिन डी, विटामिन डी एक फैट सॉल्युबल विटामिन होता है। फैट सॉल्युबल यानी जो वसा में घुलनशील हो, जो फैट में घुलनशील हो। कुछ विटामिन आपके वाटर सॉल्युबल होते हैं और कुछ विटामिन फैट सॉल्युबल होते हैं। विटामिन डी का एक मेन सोर्स आपको सनलाइट माना जाता है, यानी सूर्य का प्रकाश। विटामिन डी हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये आपके कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में, यानी शरीर में जो कैल्शियम है उसके आपका शरीर प्रॉपरली उसको अवशोषित कर सके, एब्जॉर्ब कर सके, उसका यूज कर सके, उसके लिए विटामिन डी की प्रॉपर मात्रा का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यदि विटामिन डी की कमी होगी तो आपके शरीर में आप कितना भी अच्छा डाइट ले लें, लेकिन उस डाइट में मौजूद कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा और जो शरीर में कमजोरी बनी हुई है वो एज it is रह जाएगी। इसलिए विटामिन डी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहता है, खास तौर पे यंग एज चिल्ड्रन, बढ़ते हुए बच्चों में, जिन जो अभी छोटे बच्चे बढ़ रहे हैं, ग्रोइंग एज है। दूसरा आपके अडल्ट एज, जो ओल्ड एज के पर्सन है, जिनका आपका समझ लीजिए फोर्टी फिफ्टी तक एज हो गई है, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और तीसरा pregnant women and lactating mother, यानी जो महिलाएं गर्भवती हैं या जो बच्चों को दूध पिला रही हैं, उन दोनों के लिए ही विटामिन डी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस समय आपको ज़रूर से विटामिन डी का ध्यान रखना चाहिए। चलिए अब हम बात कर लेते हैं विटामिन डी के कुछ आपको लक्षण क्या दिखाई देते हैं बॉडी में यदि कमी है तो। सबसे पहला लक्षण, यदि आपके शरीर में विटामिन डी की कमी रहती है तो आप अक्सर देखेंगे आपको बैक एक यानी कमर में दर्द की समस्या, घुटने में दर्द की समस्या, चलने फिरने में तकलीफ, ये समस्याएं हो जाती हैं। खासतौर पे जब आप सोते हैं और सो के उठने की कोशिश करते हैं तो अक्सर आपके कमर में बहुत ज़्यादा पेन रहने लगता है। आप कई बार कैल्शियम की गोलियां खाकर या मिल्क दूध पीकर ये सोचते हैं कि शायद ये कमर दर्द ठीक हो जाए, लेकिन नहीं ठीक होता। इसका बेसिक रीजन यही है कि आपकी बॉडी में कैल्शियम मात्रा ठीक हो भी सकती है, लेकिन विटामिन डी की कमी है जिसकी वजह से प्रॉपरली फूड से कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है और आपको ये सभी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। दूसरा, जो छोटे बच्चे होते हैं, कई बार बच्चों की हाइट ठीक से नहीं बढ़ती है, उनके दांत ठीक से नहीं आ पा रहे हैं, क्योंकि हमें चाहिए कैल्शियम, फॉस्फोरस और इन सबको एब्जॉर्ब कराने के लिए चाहिए विटामिन डी। तो कई बार विटामिन डी की कमी की वजह से भी आपका प्रॉपर हाइट ग्रोथ नहीं हो पा रहा है, आपके प्रॉपर जो आपका दांत है, बच्चों में कई बार आपने देखा होगा डिलेड डेंटिशन की प्रॉब्लम रहती है, ठीक से दांत नहीं आ पाते हैं, तो ये भी विटामिन डी की डिफिशियंसी से हो सकता है। नेक्स्ट आपका है जो आपके ओल्ड एज होते हैं, ओल्ड एज यानी घर में जो आपके 50-60 साल के बुजुर्ग लोग हैं, उनको आप देखिए ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम हो जाती है, ऑस्टियोआर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है। इसमें क्या होता है कि हमारी जो बोन्स होती हैं वो खोखली हो जाती हैं, क्योंकि वहाँ कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पा रहा है, और ऐसा होता है विटामिन डी की डिफिशियंसी की वजह से। नेक्स्ट आपको सिम्टम देखने को मिलेगा, कई बार से आपसे कई लोग कंप्लेन करेंगे या कई लोगों ने खुद भी अपना ऑब्जर्व किया होगा कि उनको बहुत अच्छी डाइट ले रहे हैं, सब कुछ बढ़िया है, अच्छे से आप प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं, लेकिन हेयर फॉल बहुत सीवियर हो रहा है और ये सीवियर हेयर फॉल ठीक नहीं हो रहा है कई सारे प्रोडक्ट यूज करने के बावजूद। तो ये हेयर फॉल का भी एक मेन रीजन विटामिन डी की डिफिशियंसी हो सकती है। नेक्स्ट आपका, कई लोगों को छोटी सी चोट लग जाती है और वो भरती नहीं है, वो बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑइंटमेंट उन्होंने ट्राई कर लिए, मेडिसिन खा ली, पर वो छोटा सा वुंड जो है वो हील नहीं हो रहा है। तो हीलिंग करने के लिए भी विटामिन डी की ज़रूरत होती है। वो जो प्रॉपरली वुंड हील नहीं हो रहा है, लंबे समय से आपको चोट बनी हुई है, तो ये भी एक रीजन होता है विटामिन डी की कमी है और इसलिए आपका वुंड हील नहीं हो रहा है। नेक्स्ट आपका कंडीशन होता है मसल क्रैम्प। कई लोग आपसे कंप्लेन करेंगे कि हमको पूरी बॉडी में हड्डियों में दर्द नहीं होता, हमारे मसल्स में दर्द होता है। तो जो मसल क्रैम्पिंग की प्रॉब्लम है, मस्कुलर पेन की प्रॉब्लम है, ये भी विटामिन डी की डिफिशियंसी से आपको होता है। तो ये जो आपको मेन लक्षण मैंने बताए हैं कि आपको अगर हमेशा ही हाथ पैरों में दर्द बना रहता है, बहुत थकावट लगती रहती है, आप एकदम बहुत सुस्त आलसी सा महसूस करते हैं, नींद भी पूरी हो जा रही है लेकिन तो भी आपसे उठने का मन नहीं कर रहा, कुछ काम नहीं कर रहे हैं, कर पा रहे हैं, तो ये जो टायर्डनेस वीकनेस फील होती है ये भी आपके विटामिन डी की डिफिशियंसी की वजह से फील होती है। कुछ लोगों की कंप्लेन होती है कि हमारी बॉडी में सब कुछ बढ़िया है, हमें ऐसी कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, कोई बीमारी भी नहीं है, पर बहुत लो फील होता है, मूड बहुत दुखी सा रहता है, डिप्रेस सा रहता है, कुछ करने का मन नहीं करता है, बड़ा उदास सा लगता है। तो ये जो आपका मूड आपका अजीब सा है, उदासीन सा है, तो ये भी आपके विटामिन डी की डिफिशियंसी की वजह से हो सकता है। ये विटामिन डी की डिफिशियंसी के मेन लक्षण हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि यदि आपको ये लक्षण दिख रहे हैं, आप कंफर्म कैसे करेंगे। आप ब्लड टेस्ट के थ्रू कंफर्म कर सकते हैं कि आपकी बॉडी में विटामिन डी की डिफिशियंसी है या नहीं। दूसरा है तो कितनी है, कितनी मात्रा आपको जरूरत है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये ब्लड टेस्ट आपने करवा लिया, इसके बाद अब हम कौन से ऐसे सोर्सेस का यूज कर सकते हैं, डाइटरी सोर्सेस का यूज कर सकते हैं जिससे प्रॉपर विटामिन डी मिले। देखिए, अगर आप में से किसी को भी विटामिन डी की कमी है, आज की लाइफस्टाइल ऐसी है कि लोग सुबह जल्दी सोकर नहीं जग पाते हैं या कहीं भी जा रहे हैं तो आप सूर्य के संपर्क में, यानी जो सनलाइट है, सूर्य के प्रकाश के संपर्क में नहीं आ पा रहे हैं। सन रेज आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, लेकिन ये टाइमिंग का ध्यान रखिए, मॉर्निंग में जो सुबह के समय सूर्य का प्रकाश होता है, हल्का हल्का जो उजाला आता है करीब छः बजे सात बजे, तो कोशिश करिए आप उस सूर्य के प्रकाश में थोड़ी देर छत पर अपनी, या आप मॉर्निंग वॉक के लिए बाहर जाते हो तो ठीक है, नहीं ज़्यादातर लोग नहीं जा पाते हैं, तो अपनी घरों पर ही हम छत पर ही थोड़ी देर के लिए वॉक कर सकते हैं। अगर आप थर्टी मिनट्स टाइम स्पेंड कर लेते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। तो अगर आप में से किसी को भी ये परेशानी है तो थोड़ा सा सनलाइट में बैठने की कोशिश करें, क्योंकि विटामिन डी का सबसे अच्छा सोर्स आपका सनरेज है, सनलाइट है, जो हमारी स्किन पे आती है और उसी से फिर विटामिन डी का फॉर्मेशन होता है। अब दूसरा, इसके अलावा डाइट में क्या ले सकते हैं? डाइट में जो आपके डेयरी प्रोडक्ट होते हैं, खासतौर पे मिल्क हो गया, दही हो गया, कर्ड हो गया, तो दूध और दही इनका आप सेवन कर सकते हैं। और नॉन वेजिटेरियन यदि आप हैं तो आप इसमें फ़िश का सेवन कर सकते हैं। फ़िश में बहुत अच्छे फैटी एसिड्स होते हैं, फ़िश बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहती है, तो फ़िश का सेवन कर सकते हैं आप। एग जो होता है, एग का सेवन कर सकते हैं और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का सेवन कर सकते हैं। तो इससे आपको डाइट के थ्रू भी विटामिन डी मिल जाता है। अगर फिर भी आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा डिफिशियंसी है, फुलफिल नहीं हो पा रहा है, तो आपको फिर विटामिन डी के सप्लीमेंट लेने होते हैं। विटामिन डी की टैबलेट्स आती हैं, कॉलिकैल्सिफेरॉल के नाम से आती हैं, और इसके अलावा आपकी सैचेट्स भी आते हैं जिसमें ग्रेन्यूल्स होते हैं, जिन्हें आपको वंस इन अ वीक लेना पड़ता है। तो इसे आप पानी में डाल के दूध में मिक्स करके पिया जाता है इन्हें। तो सैचेट फॉर्म में भी आते हैं। बेसिकली कुछ लोग टैबलेट्स नहीं निगल पाते हैं, उनके लिए ये बेनिफिशियल रहता है, और दूसरा इसको वीकली लेना पड़ता है। तो सैचेट फॉर्म में आप ग्रेन्यूल्स वाले आते हैं वो ले सकते हैं, या अगर आप डेली बेसिस पे टैबलेट ले सकते हैं। कैल्शियम की भी डिफिशियंसी है तो कंबाइन करके भी टैबलेट आती है, calcium plus vitamin D tablet, ठीक है। तो ये आपको मार्केट में इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर पे भी अवेलेबल होता है। और ख़ास तौर पे अगर प्रेगनेंसी है, लैक्टेटिंग मदर है, तब तो आप कंसल्ट कर ही रहे होंगे अपने गायनिक से, तो उन्होंने आपको प्रिस्क्राइब ज़रूर से किया ही होगा। तो ये आपको अगर बहुत ज़्यादा डिफिशियंसी है तो फिर आप बाहर से फिर मेडिसिन भी ले सकते हैं, जो कि विटामिन डी थ्री की टैबलेट्स आती हैं और ग्रेन्यूल्स फॉर्म में भी आता है। इस तरह से किसी भी एक फॉर्म में जो भी आपको अच्छा लगता हो आप ले सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था विटामिन डी के बारे में कि विटामिन डी हमारी बॉडी के लिए क्यों इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसकी डिफिशियंसी में आपको किस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं, साथ ही साथ आप कौन सी डाइट का फॉलो कर सकते हैं, कौन सी मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। यदि आपको विटामिन डी की डिफिशियंसी है तो आप ज़रूर से इस टिप्स को फॉलो करिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोगों में ये समस्या देखने को मिलती है ड्यू टू our life style. हम बिल्कुल भी अपने आप को टाइम नहीं दे पाते हैं, बिल्कुल भी सनरेज से हमारा एक्सपोजर लगभग बंद ही हो गया है। तो इस वजह से आजकल के ज़माने में छोटे-छोटे बच्चों से लेके ओल्ड एज तक सबको विटामिन डी की डिफिशियंसी आप जब भी ब्लड टेस्ट कराते हैं निकलती ही है। तो आप लोग ये डाइट टिप्स ज़रूर से फॉलो करें, अपने लक्षणों को पहचानिए और जल्द से जल्द अपने लिए सॉल्यूशन देखिए। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मिलते इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।